तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बता रहा हूँ samsung galaxy की दो ऐप की अपडेट के बारे में। वो लगभग सिमिलर ही होती हैं और दोनों का काम भी सेम ही रहता है, बट दोनों अलग अलग ऐप हैं। उस ऐप का नाम है Samsung find my app, find my mobile और samsung find my app. दोनों ही अलग है पर दोनों का काम सेम है। दोनों पे नया अपडेट आया है, नया अपडेट से क्या नए चेंजेस किए गए या फिर ये दोनों ऐप कैसे काम करती हैं, सारी डिटेल मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। आगे बढ़ने से पहले चैनल को Subscribe कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा देना ताकि ऐसी नई अपडेट आपको सबसे पहले मिले और हो सके मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक पर भी फॉलो कर लेना। चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम सनी है और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। दोस्तों जैसा कि बताया, मैं आपको बताना हूँ samsung की दो ऐप की अपडेट के बारे में जो कि सिमिलर काम करती है, samsung Find App और Samsung find my mobile app. आप यहाँ जाएंगे गैलेक्सी स्टोर में, गैलेक्सी स्टोर में जाने के बाद अपडेट्स वाले सेक्शन में जाएंगे तो आप देखेंगे आपको दो वहां पर ऐप की अपडेट्स मिल रहे होंगे। Samsung Find ऐप्स, जैसे कि मैं आपको दिखाऊं find my mobile ऐप, नीचे की तरफ आएंगे आपको एक और ऐप मिल रहा होगा Samsung Find App. दोनों सेम ही काम करती हैं भाई। Samsung Find वाले ऐप में जाएंगे तो Samsung Find क्या करेगा, ये आपके जैसा कि यहाँ पर बता भी रहा है, सबकी लोकेशन भी बताएगा आपके फ्रेंड्स की और आपके आइटम, आपके आपकी भी, मतलब Samsung Find मतलब आप किसी को फाइंड कर सकते हैं और दूसरा भी आपको फाइंड कर सकता है। तो इसमें अपडेट आया तो उसकी एक्यूरेसी को इंप्रूव किया होगा, कुछ एनहांस, कुछ बक्सेस होंगे उसको फिक्स आउट किया होगा और कुछ सिक्योरिटी को भी यहाँ पर अपडेट किया होगा। तो पहले तो मैं इस ऐप को अपडेट कर लेते हैं, उसके बाद नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर आपको जो हुआ है Samsung find my mobile. Find my mobile मतलब आपके डिवाइस को फाइंड करने के लिए ये काम करता है। वो था Samsung Find जिसमें आप किसी को भी फाइंड कर सकते थे और ये सिर्फ मोबाइल फाइंड करने के लिए काम करता है। दोनों के लगभग सेम ही फंक्शन है, आप देख रहे होंगे, बट कुछ डिफरेंट है। तो दोनों को पहले तो कर लेते हैं अपडेट, फिर मैं आपको बताता हूँ। तो दोनों के आप यहाँ पर अपडेट देखेंगे, जैसे Samsung Find App है, ये अपडेट कब रिलीज किया है, पंद्रह जुलाई को रिलीज किया है। इसका अपडेट नंबर है one point three point zero zero eight zero eight, जिसका सेवनटीन एम बी का ये अपडेट है। अब ऐसे ही बाहर बैक आए Samsung Find My App में, Find My Mobile में, वो लगभग अपडेट ही हो गया मुझे लग रहा है वो, तो वो अपडेट हो चुका है, वो यहाँ पर नहीं दिख रहा। तो वो ऐसे काम करेगा। अब इसको देखने के लिए कैसे करेंगे, Samsung Find App के लिए आपको जाना होगा, Samsung Find My Mobile के लिए यहाँ सेटिंग्स में जाना होगा। सेटिंग्स में जाने के लिए आपको सेटिंग्स में जाकर सिक्योरिटी वाले ऑप्शन में चले जाना है। यहाँ पर आपको जाना है लॉस डिवाइस प्रोटेक्शन पे। तो ये जो ऐप है ये आ गई आपकी Samsung find my mobile app. अब आपको मैं बताऊं तो इसके लिए मैं आपको ले जा रहा हूँ यहाँ थ्री डॉट्स पे एंड then यहाँ पर ले जा रहा हूँ अबाउट my mobile में। आप देख सकते हैं my my find my mobile करके ये ऐप है जिसको मैंने अभी अभी रिसेंटली अपडेट किया है और ये अपडेट हो चुका है। यहाँ पर आप देखेंगे सबसे ऊपर Samsung अकाउंट मिल रहा है, जो भी आपने Samsung अकाउंट लॉगिन कर रखा है वो दिखेगा। उसके बाद आपको तीन ऑप्शन दिए गए हैं, तीनों को आपको ऑन कर लेना है। Allowed this phone to be found, कि ये वाले फोन को फाउंड कर सकें, सेंड लास्ट लोकेशन और ऑफलाइन फाइंडिंग, तीनों को आपने ऑन कर लिया। इसके बाद जब भी आपका मोबाइल कहीं कुछ हो जाए तो आपको सिंपली वेबसाइट पे जाना है। वेबसाइट पे जाने के बाद आपको अपनी उसी Samsung अकाउंट की आईडी से लॉगिन करना है जो आपकी यहाँ पर दिख रही है आपको, और उसके बाद अपने मोबाइल को आप इजीली फाइंड आउट कर पाएंगे। That is Samsung find app, find my mobile app. अब इस ऐप में अपडेट आया था, तो इस अपडेट में क्या किया गया है, इसकी एक्यूरेसी को इंप्रूव किया गया, कुछ बग्स फिक्स आउट किए गए और कुछ एनहांस यहाँ पर फीचर को एड ऑन किया गया है।
आपको यहाँ डिवाइस को लॉगिन कर लेना। लॉगिन करने के बाद आप अपनी डिवाइस को डायरेक्टली फाउंड कर पाएंगे, चाहे आपकी वॉच हो और चाहे आपका फ़ोन हो, दोनों आपको यहाँ पर दिख जाएंगे। तो इस Find My Mobile ये होती है। अब मैं बात करूं Find App की, तो Find App होती है ना, ये Find App मतलब कि ये फाइंड करने वाली। तो इसमें आप अपने दोस्तों को भी फाइंड कर सकते हैं। जैसे कि आपने अगर किसी पीपल्स को ऐड कर रखा है अपने दोस्त फैमिली मेंबर को, तो आप उनको भी यहाँ पर डायरेक्टली ट्रेस आउट कर सकते हैं। साथ में डिवाइस में जाएंगे तो आपको सारी अपनी डिवाइस मिल जाएगी, कब कब उसने लॉस्ट लोकेशन दी है, कितनी दूर था, सारी डिटेल आपको यहाँ पर मिल रही होगी। आप चाहें तो एक एक करके देख सकते हैं। उसके अलावा आइटम्स, आप जो भी आइटम्स होते हैं ना उसको भी एड ऑन कर सकते हैं। लाइक आपके बर्ड्स हो गए या फिर samsung का कुछ भी डिवाइस यहाँ पर एड ऑन कर लेंगे, जिसको आप इजीली यहाँ पर फाउंड आउट कर पाएंगे। तो ये दोनों में डिफरेंस है। Samsung find mobile, find my mobile में सिर्फ मोबाइल को ही फाइंड आउट कर सकते हैं। Samsung Find App में आप किसी पीपल को भी फाइंड कर सकते हैं, अपने दूसरे गैजेट्स को भी फाइंड आउट कर सकते हैं। तो यही दोनों में अंदर है। और इसमें भी अपडेट आया तो इसमें भी कुछ एक्यूरेसी को अपडेट किया गया है और कुछ इन्हांस फीचर यहाँ पर एड ऑन किए गए। तो यही अपडेट थे। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी और आपको समझ में आया हो दोनों में क्या अंतर है। ऐसे ही नए अपडेट्स के लिए चैनल को Subscribe कीजिएगा। Thank you so much. दोस्तों उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज लाइक जरूर करें, और आपको लगता है कुछ कमी है मेरी वीडियो में तो मुझे डिसलाइक कर सकते हैं, या फिर अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस रिलेटेड या कुछ भी, आप डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं, या फिर डायरेक्टली इंस्टाग्राम फेसबुक पर डीएम करके भी पूछ सकते हैं। सबसे जरूरी चीज, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया तो प्लीज यार चैनल को Subscribe कर दो, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दो, ताकि ऐसी नई अपडेट आपको सबसे पहले मिले और हो सके मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक पर भी फॉलो कर लेना। तो thank you so much.